जी हाँ, बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप। रेस्टोरेंट, होटल, फूड लाइन हमेशा से एक अच्छा बिजनेस रहा है और रहेगा। कुछ चेंजेस करने की शायद हमें ज़रूरत पड़ेगी, बट प्रॉफिट होने वाला है, अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा आने वाली है अभी आने वाले टाइम में। कुछ बड़े होटल्स, उन्हें कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती है, डाइनिंग में थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, बट जो नया शुरू करना चाह रहे हैं उसके लिए कुछ प्लान है। छोटे रेस्टोरेंट ओपन जो करना चाह रहे हैं, आउटलेट ओपन करना चाह रहे हैं, डिलीवरी के, पिज़्ज़ा आउटलेट, बेकरी, बहुत बड़ा स्कोप है, बहुत बड़ा स्कोप आने वाला है। आप शुरू हो जाइए अपना काम, जो भी आप प्लान कर रहे थे उसे एग्जीक्यूट करने के लिए जो भी आपने अपने कॉपी पेन डायरी बनाई हुई है उसे उठा लीजिए, उस पर काम करना शुरू कर दीजिए। काफ़ी टॉपिक हैं, काफ़ी जो मैटर हैं जिस पे हम आज बात करेंगे। अगर आज आपको ये लग रहा है कि होटल लाइन, रेस्टोरेंट लाइन नहीं चलेगी, ये ख़त्म हो गई है, तो बिल्कुल ये बात अपने दिमाग से निकाल दीजिए। ये मैं उसके एग्जाम्पल भी दूंगा किस बेस पे मैं ये कह रहा हूँ। हर रात के बाद एक सवेरा होता है, हर मंदी के बाद एक तेज़ी आती है। कहीं भी कोई भी पुरानी हिस्ट्री उठा के देख लो, जब भी एक मंदी आई है उसके बाद लोगों ने बहुत अच्छा प्रॉफिट कमाया है। मंदी में जो नुकसान हो गया हो गया, दैट्स ओके, वो सभी को हुआ है, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें। बट अब ये टाइम है इसे एग्जीक्यूट करने का, जो प्लान हमने कर रखे हैं, जो लॉस हमने उठा लिया है उसे पूरा करने का, उसे फुलफिल करने का। तो फूड लाइन एक ऐसी लाइन है, आप सभी जानते हैं कि हमेशा से सबसे पहले प्रोग्रेस करती है, सबसे पहले ये मार्केट को उठाती है, मार्केट को लाइव करती है, जिंदा रखती है। एक एक सोने का जो एक अंडा देने वाली मुर्गी वाली जो कहानी है, ये बिल्कुल इसी तरीके से काम करती है। हमेशा ये सोने का अंडा देने वाली मुर्गी रही है। इस टाइम पे हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होगा, कुछ चेंजेस हमें करने होंगे। उन चेंजेस को करके, उन चीज़ों को ध्यान रख के बहुत अच्छे से हम अपने काम को एग्जीक्यूट कर सकते हैं, प्रॉफिट कमा सकते हैं। पहले हम बात कर रहे हैं जो अभी रेस्टोरेंट रनिंग में थे, बड़े रेस्टोरेंट, छोटे रेस्टोरेंट, क्या उनको प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, क्या उनको चेंजेस करने पड़ेंगे। अभी जो रनिंग में थे बड़े रेस्टोरेंट या डाइन इन, उन्हें कुछ प्रॉब्लम आ सकती है। छः महीने साल तक वो दिक्कत में रहेंगे। होटल्स हैं, एक साल तक लगभग लगभग वो प्रॉब्लम में रहेंगे, अच्छी तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। तो इस बात पे हम डिस्कस कभी आगे करेंगे जब ये मार्केट थोड़ी ओपन होने वाली है। अभी हम बात करेंगे क्या ऑप्शन है हमारे पास अगर हम रनिंग में काम कर रहे हैं, किस तरीके से उसको बढ़ा सकते हैं, किस तरीके से उसको कंट्रोल कर सकते हैं। अगर हम जैसे बात करें इंडियन फूड की, बहुत बड़ा एक क्वांटिटी में मटेरियल बनता है, काफ़ी ऑप्शन होते हैं उसमें, तो हमें थोड़ा सा कोशिश करनी ये है यहाँ पे कि उसको थोड़ा सा कम कर दिया जाए, जो मेन्यू है उसको थोड़ा सा मिनिमाइज़ कर दिया जाए और क्वालिटी पे ध्यान दिया जाए, सफाई पे ध्यान दिया जाए। इस चीज़ का हमें खास ध्यान रखना है। अच्छे इक्विपमेंट्स रखने हैं, साफ़ सफाई रखनी है इक्विपमेंट्स पे। पुराने तरीके से जो नॉर्मल हम रख देते थे खाना, इस तरीके से खाना नहीं रखना है। उसे एक अच्छी बेनमेरी में, बेनमेरी आप समझते होंगे जो खाने को गर्म रखती है, एक टेम्परेचर रखती है, एक लेवल रखती है खाने का। हमें बेनमेरी यूज़ करनी है। अगर हम सुबह कुछ खाना बनाते हैं तो वो बेनमेरी में डाल दे, उसे गर्म रखे, उसे हीट रखे एक नॉर्मल टेम्परेचर पे। शाम तक कोशिश करें वो ख़त्म हो जाए, फिनिश हो जाए, उसे आगे के लिए ना चलाएं। हर बार तड़का मार के जो काम करने वाला सिस्टम था, जो सड़ा हुआ माल था उसे भी चला देते थे। ये बिल्कुल मत चलाना, बिल्कुल बंद कर दीजिए ये जो सिस्टम, जो तरीका आप अपनाते थे। आप थोड़े से चेंजेस जैसे कि मैंने बताया, बेनमेरी ज़रूर रखिए, बेनमेरी में गर्म रहेगा खाना, आप नॉर्मल इसी तरीके से भी सर्व कर सकते हो। और उसके बाद अगर आपको तड़का मारना है तो उसमें तड़का भी मार सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आपका टेम्परेचर लेवल मेंटेन रहना चाहिए आपके फूड का, पहली बात ये है। उसके बाद कुछ जैसे मैंने बताया इक्विपमेंट है, कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत है। अच्छी बेकरी आप शुरू कर रहे हैं या अच्छा रेस्टोरेंट आप चला रहे हैं तो उसमें इक्विपमेंट्स है, बर्नर है, उनको चेंज करने की ज़रूरत है, उनको चेंज करिए, अच्छे इक्विपमेंट्स लेके आइए जो अच्छी क्वालिटी दे। तो इन चीज़ों पे हमें ध्यान रखना होगा। तो तैयार हो जाइए इस तरीके के चेंजेस करने के लिए। अभी बात करेंगे जो नए नए जो कस्टमर हैं, जो नए क्लाइंट्स हैं, जो हम बात करें रेस्टोरेंट ओपन करना चाह रहे हैं, उसके लिए तो ये हम बात करें एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। क्योंकि अब तक जो रेस्टोरेंट ओपन थे उसमें लोग मोस्टली जानते थे कि कैसे रेस्टोरेंट है, उनसे वो फूड मंगाते थे, उनके पास जाते थे, उनकी साफ़ सफाई सब कुछ मोस्टली वो जानते थे, जानते होंगे। बट जो आप जो शुरू करेंगे, क्योंकि हमेशा एक रेवोल्यूशन आता है नए प्रोडक्ट से, नई चीज़ों से, नए सिस्टम से, नए तरीके से।
तो जो नए कस्टमर है वो मोस्टली चांसेस हैं कि आपको एक बार मौका ज़रूर देंगे, क्योंकि जो चेंज होंगे, नया जो पर्सन आएगा वो एक एंथुजियास्टिक होता है, एक उसमें एक लगन होती है कि वो अच्छे से काम करे, सफाई से काम आप करेंगे। ये मैं जानता हूँ, मोस्टली ये प्रेफर भी करते हैं लोग, ये उम्मीद भी करते हैं कि जो नया जो रेस्टोरेंट ओपन होता है वो ज़्यादा ध्यान रखता है साफ़ सफाई का और सैनिटाइज़ रखेंगे आप अपने सिस्टम को। तो ये तो एक आपके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो बिल्कुल कमर कस लीजिए, अगर आप प्लान कर रहे हो नए रेस्टोरेंट ओपन का, बिल्कुल करिए। उसमें थोड़े से ध्यान रखिए, आप बहुत बड़ा रेस्टोरेंट ना ओपन करें, मतलब कि डाइनिंग टाइप से ना करें, आप डिलीवरी सिस्टम का जो तरीका है वो अपनाएं, डिलीवरी पे ज़्यादा ध्यान रखें। इंडियन शुरू कर रहे हैं, बहुत बड़ा मेन्यू ना रखें, एक नॉर्मल एक छोटा मेन्यू रखें और साफ़ सफाई का ध्यान रखें। आपके जो शेफ़ हैं, कुक हैं, उन्हें बिल्कुल प्रिपेयर करिए हर तरीके से, सफाई का ध्यान रखें, वो ग्लव्स पहने। आप अगर अंदर बैठ रहे हो, आप वहाँ पे हो तो आप भी ग्लव्स पहनिए, मास्क पहनिए, कैप लगाइए। आपके जो शेफ़ हैं उनको तो बिल्कुल मस्ट है, वो पूरी एक अपनी प्रॉपर ड्रेस रेडी कर ले, तैयार कर रहे हैं, उसके बाद ही वो काम करें। अपने सारे एरिया को और किचन को तो ख़ास ध्यान रखें कि सफाई करते रहें, सैनिटाइज उसको रखें। इस चीज़ का हमें ख़ास ध्यान रखना होगा। तो उसके बाद बात करते हैं कि क्या अपॉर्चुनिटी आएंगी, जॉब्स में क्या चेंजेस होंगे। जैसे कि मैंने बताया, बड़े होटल्स डाइनिंग में जो अभी काम कर रहे थे लड़के या प्लान कर रहे थे, तो उनको थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, उनकी जॉब्स में आ, कुछ टाइम के लिए ब्रेक लग सकता है, कुछ जगह हो सकता है थोड़ा बहुत उनको सैलरी मिलती रही, चल थोड़ा बहुत चलता रहे। बट अगर आप आ, फिर भी आप कोशिश करें अपना बैकअप बनाना शुरू कर दें, आप इधर उधर कहीं भी जॉब देखना शुरू कर दें। जॉब्स बहुत है, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, जॉब्स आपको मिल जाएंगी। थोड़ा सा मेहनत आपको ज़्यादा करना पड़ेगा, हो सकता है थोड़ी सी कम सैलरी पे भी काम करना पड़े, बट जो ये मजबूरी है, जो प्रॉब्लम है, उससे तो निपटना पड़ेगा। बट जॉब्स मिल जाएंगी, जॉब्स काफ़ी आने वाली है। जैसे कि मैंने बताया, बेकरी में आप ट्राई कर सकते हो, अगर आपको थोड़ा एक्सपीरियंस है या आप सीख सकते हो, आप एज ए हेल्पर या इस तरीके से भी आप बेकरी में एंट्री ले सकते हो। काफ़ी बड़ा स्कोप है और हमेशा स्कोप रहेगा बेकरी में। तो उसके बाद नए लड़कों के लिए काफ़ी जॉब्स आएंगी। डिलीवरी में भाई साहब मैं बता दूं, बहुत जॉब आने वाली है। हर रेस्टोरेंट वाले के, हर पिज़्ज़ा आउटलेट वालों को, हर बार वाले को, कोई भी कुछ भी काम शुरू कर रहे हैं उसको डिलीवरी बॉय तो रखना ही रखना पड़ेगा। अपना पर्सनल एक दो डिलीवरी बॉय रखना पड़ेगा, रखना चाहिए। सिर्फ जोमेटो और स्विगी के भरोसे ना रहें, अपनी एक मार्केट बनाएं, अपने एक अच्छे क्लाइंटेज बनाएं।
डिलीवरी खुद करें, एक अच्छी सर्विस दें। लोग पे भी करते हैं मेट्रो सिटी में, दिल्ली एनसीआर में तो लोग इस चीज़ के लिए पे करते हैं, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो ज़्यादा ध्यान नहीं देते। अगर हम बात करें डिस्काउंट और इन चीज़ों पे, आप उनको विश्वास दिलाएं कि आपका जो प्रोडक्ट है वो उनके लिए बिल्कुल सेफ़ है, बिल्कुल सुरक्षित है। कोशिश करें एक व्हाट्सएप ग्रुप बना सकते हैं आप, आप उनको रेगुलर अपने एरिया की जहाँ पे आप किचन है, कोशिश करें किचन की भी अगर आप पिक्चर शेयर कर सके, वीडियोस रेगुलर उनको कुछ दिखा सके अपने उस एरिया के जहाँ पे आप काम कर रहे हो, कि जिससे उनको ये विश्वास हो जाए कि जहाँ से उनका फूड आ रहा है वो अच्छा, साफ़ सुथरा और बिना किसी टेंशन के वो उसे कंज्यूम कर सके, खा सके। तो इस चीज़ का हमें ख़ास ध्यान रखना होगा। और आप बताइए, कोई आपके पास ऐसे पॉइंट हो, कोई आपके पास ऐसे टॉपिक हो जिस पे हम आगे बात कर सकें, आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं कोई ऐसी बात जो हमसे छूट गई है। अगले वीडियो में अगले किसी मैटर पे उसी के साथ में हम इस टॉपिक को लगा सकते हैं। तो चलिए अगेन यही कहूँगा कि वीडियो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन भी दबा दीजिएगा ताकि हम हर बार टाइम से कनेक्ट हो पाएँ। जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, आपके लिए ही ये चैनल है। सभी भाई मिलके काम करेंगे, इस मार्केट को, इस कहें कि अपॉर्चुनिटी का हम फ़ायदा भी उठाएंगे और मार्केट को भी सपोर्ट करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।